एक अगस्त 1933 को मीना कुमारी का जन्म हुआ था आज उनकी बर्थ एनिवर्सरी है जब तक जीती रही तब तक लोगों की निगाहों के निशाने पे रही और इस दुनिया को छोड़ कर जाने के बाद भी उनके नाम से न जाने कितने अफसाने कितने किस्से कितनी कहानिया बनती रही और बनती रहेंगी लोग दूसरों के लिए जितने जिज्मेंटल होते हैं अगर उसका 50% खुद के लिए हो जाए तो ये दुनिया जन्नत बन जाए लेकिन ये दुनिया जिन्दों को छोड़िये मुर्दों का कफन खीचने में भी परहेज कहां करती है हर कोई बेदाग दामन ही चाहता है पर कई बार वक्त हालात और मुकदर के हाथों मजबूर हो जाता है और फिर अपनी बेगुनाही की गवाही किस किस को देता फिरे लोग तो वही देखते हैं जो वो देखना चाहते हैं वही सोचते हैं जो सोचना चाहते हैं मुझे लगता है ऐसा ही कुछ हुआ मीना जी के साथ उन्हें देखकर मुझे तो ये लगता है कि शायद जीते जी और मरने के बाद भी ऐसा ही कुछ सोचती होंगी मीना जी नहीं मेरे पास कुछ भी नहीं ना फूल ना कलियां ना कोई ख्वाब ना काटो में घसीटो यू मेरा दामन मर चुकी हूँ मैं अब हूँ सिर्फ एक एहसास शफाद दामन है मेरा उसे यू मैला न करो जमाना हसता रहे मुझे यू रुस्वा न करो बहुत मजबूर हूँ मैं मुझ पर तरस खाओ सो गई हूँ मैं हमेशा के लिए मुझे नींदे सुकून से अब ना जगाओ तो सुकून की नींद सोती मीना कुमारी के अभी भी किसे कहानिया तरह तरह की बातें लोग उनके बारे में करते रहते हैं पर मुझे तो लगता है कि अब उन्हें सुकून से सोते रहने देना चाहिए क्योंकि वो तो एक ख्वाप सी सुन्दर थी और एक बहुत ही खुबसूरत एहसास थी उनकी बर्थ एनिवर्स्री पर हम सभी उनके सुकून के लिए बस केवल दूआ कर सकते हैं हमारी यादों में हमेशा रहेंगी मीना कुमारी